हेलो दोस्तों वेलकम टू आई जीएस्टी यूट्यूब चैनल आज इस वीडियो में दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं जीएस्टी अपडेट इशुड बाई नैसिन ओंडेट 15 सेप्टेंबर यानि कि 15 सेप्टेंबर को वीकली जो जीएस्टी अपडेट दिये इशु करें न इसे इशु करा है तो दोस्तों इस वीक के अंदर 9 नोटिफिकेशन एन 3 सर्कुलर्स इशुड तो चलिए दोस्तों इन नोटिफिकेशन सर्कुलर्स के बारे में पढ़ते हैं तो दोस्तों सबसे पहरा नोटिफिकेशन है नोटिफिकेशन नमबर 43 बाई 2018 जो कि इशु वा 10 सब्टेंबर 2018 को and this is regarding time limit for filing GSTR 1 extended for taxpayer with turnover less than 1.5 करोड आपको पता है दोस्तों 1.5 करोड से जिसकी annual turnover कम है उस taxpayer के पास GSTR में option है they can file quarterly return also तो उनके लिए notification आया और उनको बोला गया क्योंकि दोस्तों यहाँ पर concern था GSTR council में भी या उससे पहले भी और newspaper में भी statement आया कि जितनी 3B file हुई last year में उसके comparative में GSTR 1 जो है कम file हुए है तो government चाहती है कि वो लोग GSTR 1 भी file करें plus दूसरा दोस्तों कुछ time अभी इससे पहले भी notifications में September में ही government ने GSTR annual returns GSTR audit 9A GSTR 9 का part A, part B, part C release कर दिया अब उसके अंदर जो information जो cross checking होनी है वो 2A data के basis पे होनी है और 2A का data दोस्तों जो ready होगा वो GSTR 1 के basis पे ready होगा तो यानि कि important है कि government GSTR 1 भी file करा है इसलिए government ने इस notification में last year के जितनी भी GSTR 1 pending है उनके लिए date extend कर दिये यानि कि अब अगर किसी taxpayer ने last year की GSTR 1 file नहीं करी है they can file without paying any penalty क्या है दोस्तों notification यह कहता है कि for taxpayer up to turnover less up to 1.5 crore limit for filing GSTR 1 for quarter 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 कब से ले देखे July to September उसके बाद October to December January to March 18 तक का इसके लिए periods in quarters की returns GSTR 1 they can file up to 31st October April से लेके जून तक की दोस्तों GSTR 1 जो कि April to June 2018 की बात कर रहा हूं इसकी due date क्या है दोस्तों 31st July वो ही है इन्होंने last year की जितनी भी GSTR 1 है quarterly वाली उसकी date extend करके क्या कर दिया है 31st October so taxpayer can pay file return without payment of any penalty interest and penalty इसके बाद दोस्तों next जो notification है जो कि notification 44 by 2018 यह भी 10th September को issue गई यह दूसरा part है दोस्तों इस date extend करने का GSTR 1 date extend करने का पहले date extend किसके लिए करी जिनकी turnover less than 1.5 crore थी अब इन्होंने extend करा किसके लिए जिनकी turnover 1.5 crore से ज्यादा की है इसके अंदर दोस्तों date जो extend करी गई है यानि कि monthly जो GSTR 1 file करते हैं उनके लिए date extend करी गई है और यह किस period के लिए July 2017 से लेके September 2018 तक यानि कि शूरू से लेके अब भी September तक की भी जो monthly taxpayer है जोनोंने GSTR 1 file नहीं करा है वो return file कर सकते हैं without payment of tax इस notification में दोस्तों एक चीज़ और अड़ करेगी है यानि कि quarterly वाले में मार्श तक की बात करेगी है monthly वाले में September तक की return की date extend करेगी है so it is clear quarterly वालों की लिए date extend करेगी है इन्होंने March 18 के लिए 31 October और यहां पर जिनकी turnover date crore से ज़्यादा है जो की monthly return फाइल करते है वो जुलाई से लेके September तक की return they can file up to 31 October जुलाई 2018 तरहें की January 17 से September 18 इसके बाद दोस्तों इसमें और एक और चीज़ एड़ करी है यह यादा दोस्तों थोड़ा दिनों पहले एक और नोटिफिकेशन आया है which is 30 by 1 by 2018 जो कि किसके लिए था जो transition में जिनोंने जिनके पास migration ID आया बट उन्होंने GST में migrate नहीं हो पाए migration नहीं करवाय पाया उनका GST अक्टिवेट नहीं हो पाया उनकी provisional ID आइडल रहे गई उनके लिए option दिया government ने इस notification में कि आप अपने ये application बना आप अपने judicial officer को submit करिये और उसके बाद जो भी procedure जो notification में लिखा हुआ है उसके इंदर follow करके आपका registration grant हो जाएगा और ऐसे अगर टेक्सपेर हैं जो ऐसा registration अब लेंगे इस notification के थूँ 31st by 2018 के according अगर registration लेंगे तो उनके लिए यहाँ पर GSTR1 filing में भी relaxation दी गई है उनके लिए क्या बोलागा है कि वो July 17 से लेके November 18 तक की जो return है वो कब तक file कर सकते हैं दोस्तो 31st December 2018 तक file कर सकते हैं उनके लिए उनके लिए और दो महीने और extend कर दे गई है date अब दोस्तों इसके बाद जो next notification है वो कौसी है notification नंबर 45 by 2018 अब यहाँ से जो हमने दो notification दे कि GSTR1 की अब notification यह जो third notification है वो है किसके GSTR3B की GSTR3B की भी date दोस्तों इन्होंने date extend करी है किसके लिए दे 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 नोटिफिकेशन बताता है कहता है कि प्रोविजों इंसर्टे नंबर 21 by 2017 8 September 2017 यह notification में आड करा गया है क्या आड करा गया है फोर टेक्सपेर हुज है अप्टें रेस्टेशन अंडर नोटिफिकेशन बाई 31st by 2018 यानि कि वही जो मैंने भी बोला वो special टेक्सपेर जिन्होंने migration नहीं कराया जिनके लिए भी 31st by 2018 नोटिफिकेशन आया है उनके लिए जी एस्टियर 1 की डेट भी क्या है 31st दिसंबर कब तक की नवंबर 18 तक की पिरिड की और उनके लिए जी एस्टियर 3B की जो टाइम लिमिट है वो भी एक्स्टेंड करके कब से जुलाई से लेके नवंबर 18 तक की 3B ये कब तक फाइल कर सकते हैं 31st दिसंबर विदाउट पेंग एनी इंटरस्ट एन पैनल्टी अगला है दोस्तों नोटिफिकेशन नमबर 46 by 2018 ये नोटिफिकेशन उससे लग नेक्स वाला नोटिफिकेशन है कि 45 46 47 by 2018 ये तिनों करी जा रही है special taxpayer जो कि जिन्होंने transition में migration नहीं करा था हूँ migrate कराते हैं उनके लिए है ये तीनों नोटिफिकेशन ये तीनों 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 नोटिफिकेशन अलग लग जो dates extend हुई थी उन सब के लिए थी उसको ये supersede कर रही है नोटिफिकेशन इस 30 by 2018 वाले taxpayer जो registered अभी होंगे उनके लिए तो मैं इनको skip कर देता हूँ दोस्तों मैं next पे आता हूँ इसके बाद दोस्तों next notification 48 by 2018 ये हुए amendment कहां पे cdst rule के अंदर amendment हुई है और ये भी दोस्तों transition से ही related है transition के अंदर दोस्तों हुए याद होगा कि विए ट्रांस वन और ट्रांस टू फॉर्म परते थे तो उनके लिए ये टेक्स्टेंट करीगे जब अब taxpayer migrate होके आएगा अब वो अपने returns फाइल करेगा तो gstr1, gstr3b के साथ ट्रांस वन और ट्रांस टू भी कुछ taxpayer होगे जो उनके पास stock पड़ा होगा तो यह उनके लिए है दोस्तो ट्रांस वन ट्रांस टू की date extend करी गई है क्या कहता है दोस्तों इसमें जो due date है ट्रांस वन की जो date है वो date extend कर दीगी ये कब तक के लिए 31st मार्च 2018 तक के लिए extend क कर दी गई है और similarly ट्रांस टू के लिए जो date extend कर दी गई है वो उसे एक ट्रांस वन की date से एक मन्त आफ्टर यान की 30 सप्रेल 2019 date extend करी गई है तो अब अगर किसी का नॉर्मल का भी किसी का अगर transition का credit अगर रह रहा है तो वो अभी भी ट्रांस वन फाइल करके अवेल कर सकता है यूटलाइज कर सकता है ट्रांस वन करके तो अगर किसी का में से तो अभी भी opportunity है and government said कि this is the last opportunity will be given to those taxpayer to avail this benefits अब दोस्तो उसके बाद अगला जो notification है notification है दोस्तो 49 by 2018 यह notification है दोस्तों हम पर अब audit जो है GST में audit mandatory हो गया है किसकी लिए जिनके turnover last year के financial year 2017-18 में टू करोड रुपीज से exceed कर रही थी तो क्या कहता है form 9c notified form 9c is a reconciliation statement to be submitted by every registered person whose turnover exceed 2 क्रोड रुपीज my opinion in this matter कि यहांकि इस 9c form reconciliation जो कि CA या CMA इसको audit करेगा और हमें अपनी annual return के साथ लगाना होगा यह statewide देखा जाएगा state में अगर मेरी क्योंकि registered person statewide है तो अगर एक registered person यह company के अगर चार location में उसका business है like four states में उसका business है four states में से वो चारो states में registered है that is okay but अगर वो registered person वो registered company के दो address में जो turnover है वो दो क्रोड से जादा है और बाकी दो locations दो states में दो क्रोड से अगर कम है तो उस company को जो 9C form यानकी audit जो कराना पड़ेगा वो दो states में कराना पड़ेगा चारो location में नहीं कराना पड़ेगा यह ऐसा है इसका form दोस्तो 9C आ चुका है अब इसके बाद अगला जो TDS का जो provision जो की section 52 में 51 में था जो की काफी दुनों से defer करा जा रहा था जो की TDS किस पर applicable होता है दोस बाद इस पर applicable होता है उनको धाइक लाग से ज्यादा का अगर कोई contract value है तो उस पर vendor को जो payment करेंगे उस पर जो GST का amount है as the rate कितना 2% deduct करके ही payment करेंगे तो यह इसके लिए TDSF provision अब notified कर दिये गए है by notification by 55 2018 यानकि from 1st October ये notification कहता है from 1st October this provision यानकि section 51 applicable to this government bodies तो इसके अंदर कौन-कौन से है government है local bodies है government agencies है और other notified person है other notified जो person अभी तक के है वो भी बता रहे है कौन से है authority है board or any other body set up by actor, parliament or state legislature यानकि ICI भी इसमें आता है public sector sector undertaking वो भी किसमें आता हैंगी government bodies यानकि section 51 में वो ने compliance करना पड़ेगा इसके बाद दोस्तों TCS का भी provision अब applicable होगे जो कि section 52 था और यह किस प applicable होता है है दोस्तों यह applicable होता है e-commerce operator companies पे जो e-commerce operator companies है अब यानि कि Flipkart Amazon इन companies को अब क्या करना होगा इस section के according comply करते हुए TDCS deduct करके deposit कराना होगा इसके बाद circular notification complete होगे दोस्तों इसके बाद circular हुए पहला जो circular है बहुत important बहुत दिनों से बहुत pending एक debatable issue चल रहा था क्या था वो priority sector lending certificate के regarding यह banking में होता है दोस्तों यह अगर आप सलजेंगे तो यह RBI की कुछ priority sectors है like agriculture और micro finance, micro industries और farmers related जो sectors है उनके लिए यह होता है इनको RBI इसको priority sector lending होता है इसके लिए certificate issue करता है जो कि आपको RBI के e-cubair app पे भी इसकी auction मिल जाएगी यह auction के दुरू bank purchase करते है इसको पहले यह security माने या नहीं माने इस पे भी इस पे debate था जो कि बाद में clarify भी करा गया था circular के तुरू GST department ने कि यह security में नहीं आता है तो इसके ओपर GST क्या लगेगा कि section में लगेगा यह goods है services है किसमें fall करेगा इसको लेके काफी जादा इश्चुस है यहाँ पर इन्हों ने इसको clarify कर दिया है इसको बोल दिया है कि यह क्या रहेगा इसको supply मानेंगे और forwarding charges basis पे यहाँ पर GST जो लगेगा 12% लगेगा और यह कब से लगेगा दोस्तों since beginning यहाँ कि 1st July 2017 से लेके 25th 27th May 2018 तक के लिए उन्हें बताया कि 12% का rate लगेगा यहाँ पर यहाँ कि जिन्होंने नहीं पेग रहा था उन्हें पेग करना होगा इसके बाद दोस्तों अगला circular जो आया है वो regarding refund claim process by the UN entity यहाँ कि जो embassy है वो refund कैसे claim करेंगे उसके लिए पूरा एक procedure यहाँ पर jot down कर दी गया यहाँ पर बता दिया गया circular में कि क्या उन्हें procedure follow करना पड़ेगा उन्हें checklist बनाने पड़ेगी उन्हें invoices के detail बनाने पड़ेगी और उसके अंदर जो UN number है उसकी relaxation भी दी गई कब अभी नहीं दे सकते हैं तो इस तरीके का पूरा process यहाँ प से related दोस्तों बहुत important और यह circular issue करा गया है यह कैसे regarding था दोस्तों बहुत सारे cases law इवे बिल के अंदर आने लगे थे ऐसे जहाँ पर एक तरीके का clarify कर दे एवन जहाँ पर court ने भी हाई court ने भी intervene करा था और अपने judgment दिये थे तो अब यहाँ पर circular के थूर यहाँ पर इन्होंने clarify कर दिया गया है कि अगर minor mistake है following type की तो वहाँ पर उसको negligent माना जाएगा उसको छोड़ दिया जाएगा उसको consider नहीं करा जाएगा कि इन्हों में कई difference आ जाता है पर पिंकोड ऐसा होना चाहिए कि भाई अगर पिंकोड error है भी बट उससे जो distance का kilometer है वो change नहीं हो रहा हो और इसके अलावा अगर bill number में एक या दो digit का mistake है वो consignor के address में यह hsn code में कुछ थोड़ा वो changes है तो यह rate वही रहना चाहिए बट GST का rate वही र 500 अंडर SGST इनके 1000 रुपिज ऐसे cases में penalty लगेगी और इसकी आगर detail देने कैसे detail देगा officers department को उसके बारे में procedure बताया गया है इसके बाद दोस्तों GST portal की एक updates भी आई है नहीं अब पहले हम GST किसी का अगर हमें validate करना है तो हम GST portal पे जाके pre login या post login हम वहाँ पे GST इन number डालके उस vendor की detail को validate कर सकते हैं अब इस detail को आप in addition to that अगर आप pen basis पे भी check करना चाहते हैं तो अब GST portal पे आप SSE का pen number डालके भी check कर सकते हैं whether he is registered under GST or not और when he is registered तो उस case में उसके details क्या क्या है उसको भी आप वहाँ से cross verify गरके या ले सकते हैं देख सकते हैं उससे इसके लावा एक और GST portal पे amendment आया है पहले non-core core field normal taxpayer के लिए थी अब इसके लावा in addition to that जो कि हमारे non-resident taxpayer है या OIDR जोंकि online services वाले हैं TDA से TCS taxpayer वाले भी अपनी अगर non-core field को change करना चाहते हैं online portal पे तो वो अब functionality available है वो कर सकते हैं अब इसके बाद दोस्तों legal update की बादर आती है legal update लिगल update में इस बाद जो case ने दिया है वो दिया है इसके अंदर दोस्तों क्या था यहाँ पर कंपनी ने कोट में गुजराथ हाई कोट में case डाला की वो first stage dealer है और first stage dealer के लिए under transition provision अगर उसके पास कोई पुराना stock पढ़ा हुआ है तो उसका credit ले सकते हैं but that stock not more than one year old एक साल से पुराना नहीं होना चाहिए ऐसा sectional transition provision section 140 में दिया गया है अब इसको लेके company ने कुजराथ हाई कोट में case डाला की उनके पास एक साल से ज्यादा भी stock पुराना पढ़ा था due to nature of business उनका business था bearing का जो motor parts में आता है जहां पे उसकी life cycle बहुत ज्यादा होत पास इतना sufficient stock पढ़ा रहते हैं रखते हैं लोग कि उसका जो life cycle है वो भी ज्यादा उसकी जो selling cycle है वो भी एक साल से ज्यादा की है तो यहां पे company ने case जाला कि उन्हें यह जो एक साल का पीरिड है वो गलत है इसमें उन्हें relaxation दी जानी चाहिए उसके लिए high court ने इसको admit भी कर रहा एकसेप्ट भी कर रहा है और इसका judgment को अभी उन्होंने 31st October तक के लिए hold कर रखे stay कर